हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं economies and diseconomies of scale के बारे में, और इसी टॉपिक के अंदर आप डिस्कस करेंगे हमारे साथ में इंटरनल और एक्सटर्नल इकोनॉमीज भी क्या होती है। ये आपका theory of production and cost का एक पार्ट है। थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन हो चुका है, थियोरी ऑफ कॉस्ट के अंदर हम एंटर कब के कर चुके हैं, उसी के अंदर ये टॉपिक है इकोनॉमीज एंड डिसइकोनॉमीज। ये रिलेटेड है इंटरनल और एक्सटर्नल के साथ में। इनको थोड़ा सा थियोरेटिकल है बट हम इसको अच्छे कॉन्सेप्चुअली समझने की कोशिश करेंगे, एग्जाम्पल्स लेंगे, टेक्स्ट भी हम पढ़ेंगे जिससे आपको एमसीक्यूज में काफ़ी हेल्प होने वाली है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, देखते हैं ये economies, diseconomies, internal external economy है क्या, इनके एट्रीब्यूट्स क्या है, इनके फैक्टर्स क्या क्या है। Let's start. सो दोस्तों यहाँ पर बात चल रही है किसके बारे में, इकोनॉमीज और डिसइकोनॉमीज, इंटरनल और एक्सटर्नल। तो यहाँ पे हम बात करते हैं किसी एक फर्म के अंदर हम हैं, एक कंपनी के अंदर हम लोग हैं, बराबर है। वो कंपनी क्या करती है, वो कंपनी लेट से किसी भी चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग करती है। ओके, सो हम इसको ऐसे समझते हैं। सो ये एक कंपनी है। ओके दोस्तों, अब इस कंपनी के अंदर क्या हो रहा है, इस कंपनी के अंदर मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। और किस चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, इसके अंदर मैन्युफैक्चरिंग हो रही है कार्स की। Okay, so the classic example is of Ford. Henry Ford की कंपनी थी, फोर्ड थी मतलब है, ये कार्स को मैन्युफैक्चर करती है। फियाट जो कार आती थी, सबसे पुरानी कार है, वो हेनरी फोर्ड ने बनाई थी, ठीक है। सो ये कंपनी है जो यहाँ पर क्या करती है, कार का मैन्युफैक्चरिंग करती है। हम जब समझेंगे किसको, हम समझेंगे इंटरनल और एक्सटर्नल को। तो एक तरफ हम लिख देते हैं इंटरनल, ओके, और दूसरी तरफ हम लिख देते हैं एक्सटर्नल, ठीक है। अब ये बहुत ही ऑब्वियस बात है, आपको भी समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से इंटरनल वर्ड से मतलब हमको क्या समझ में आता है। हमको समझ में आता है कि कोई ऐसी चीज़ जो अंदर ही अंदर या तो इम्प्रूव हो रही है या फिर ख़राब हो रही है, जिसमें बाहर का कोई भी फैक्टर इन्वॉल्व नहीं है। और एक्सटर्नल मतलब कि ऐसी पॉइंट्स जो हमको बाहर से अफेक्ट करते हैं वो एक्सटर्नल होते हैं। ओके, तो हम क्या बात कर रहे हैं कि अगर एक कंपनी कार की मैन्युफैक्चरिंग करती है, इस कार की मैन्युफैक्चरिंग करने में उसका प्रॉफिट सबसे ज़्यादा कब होगा, जब वो क्या करेगा, वो अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को कम करने की तरकीब निकालेगा, बराबर है। ऐसी तरकीब है जिससे उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो। ऐसी टेक्नोलॉजी वो लाएगा बार बार, या फिर अच्छी टेक्नोलॉजी लाएगा जिससे उसकी यहाँ पर क्वालिटी इंक्रीज हो, एफिशिएंसी इंक्रीज हो और कॉस्ट कम हो, राइट। ये पॉइंट्स आप बहुत ध्यान से सुनिएगा, इसमें बहुत सारी चीज़ें बाद में आप देखेंगे टेक्स्ट तो आपका पूरा मैटर कवर हो चुका होगा।
ओके, सो अगर कार्स बनती है और अलग अलग जगह आपको उसको शिफ्ट करना पड़ता है, इससे बेटर क्या है कि एक फोर्ड असेंबली लाइन के नाम से ही फेमस है, क्योंकि इसने सबसे पहले फोर्ड ने, हेनरी फोर्ड ने इस चीज़ को यहाँ पर लाया था कि पूरी असेंबली लाइन क्रिएट करी थी। उससे क्या हुआ, इस तरीके की टेक्नोलॉजी आई कि एक ही फ्लो में पूरी कार का मैन्युफैक्चरिंग हो जाता है, राइट, और कार के पार्ट्स को असेंबल करना बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है। तो असेंबली लाइन लाए तो मतलब वो परफेक्ट टेक्नोलॉजी लाए जिससे उनका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होगा, टाइम कम होगा, तो उनका टाइम कम होगा तो लेबर्स कम लगेंगे, लेबर्स कम लगेंगे, टाइम कम हो रहा है मतलब मशीन्स कम टाइम के लिए चलेगी, तो उनके कितनी ज़्यादा सेविंग्स हो रही है, मतलब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन धीरे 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 कम हो रहा है। अच्छा, ये सब जो काम है ये कौन करेगा? मतलब कि जो टॉप लेवल मैनेजमेंट है, फॉर that matter कोई भी लेवल ऑफ मैनेजमेंट है, वो अपने गजब वाले मैनेजरियल स्किल्स दिखाते हैं और यहाँ पर उन स्किल्स को यूज़ करते हुए वो क्या करते हैं, वो यहाँ पर ऐसे डिसीजंस लेते हैं जिससे उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होती है और आउटपुट इंक्रीज होता है, बराबर है। अच्छा, अब इन पॉइंट्स को अगर आप ध्यान से देखते जाएंगे, हर पॉइंट को जो जो मैंने अभी तक बोले हैं उन पॉइंट्स में आप देखिए कि जितने भी डिसीजंस हैं वो सब इंटरनली किए जा रहे हैं, मतलब फर्म ही उनको डिसाइड कर रही है। तो कोई भी मैटर ऐसा होता है जो फर्म के अंदर से रिलेटेड होता है, inside the firm, for a firm, from a firm, वो क्या होता है, वो होता है इंटरनल। बट अगर हम एक्सटर्नल मैटर पे बात करेंगे तो एक्सटर्नल मैटर्स ऐसे मैटर्स हैं जो बाहर की दूसरी फर्म्स को अफेक्ट करेगा। क्या बोला मैंने, एक ही फर्म के अंदर की बात चल रही थी इंटरनल, एक्सटर्नल मतलब जो बाहर की फर्म्स को अफेक्ट करेगा। इसको हम थोड़ा एलेबोरेट करेंगे अच्छे तरीके से अभी। सो, दोस्तों यहाँ पर एक्सटर्नल में मैंने अभी आपको क्या बोला कि जब बाहर की दूसरी फर्म्स को कुछ अफेक्ट होता है तो वो हमारा एक्सटर्नल इकोनॉमी होता है। मींस पूरी इंडस्ट्री जब एक साथ ग्रो होती है, क्या बोला है, जब पूरी इंडस्ट्री एक साथ ग्रो होती है तो वो हमारी एक्सटर्नल इकोनॉमीज में आती है। हेनरी फोर्ड ने कुछ इन्वेंशन किया और असेंबली लाइन लाए, मतलब पूरे इंडस्ट्री के लिए एक नई चीज़ यहाँ पर सामने आ गई जिसको अब पूरी इंडस्ट्री यूज़ करेगी और उनसे उनका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो जाएगा, राइट right. या फिर कोई एक सिमिलर एरिया के अंदर सब I T companies आ जाए, जैसे सिलिकॉन वैली, हमको पता है वहाँ पर सारी I T companies हैं, तो उसकी वजह से क्या हुआ कि एक स्किल्ड सेट ऑफ लेबर तैयार हो गया जो वहाँ पर सिलिकॉन वैली में काम करता है, और उससे क्या फ़ायदा हो रहा है, वहाँ पर जितनी भी I T companies हैं उन सबको फ़ायदा हो रहा है, राइट right? तो एक्सटर्नल इकोनॉमी की जब हम बात करेंगे तो हम बात करेंगे आउटसाइड the firm और इंडस्ट्री स्पेसिफिक, और जब हम inside the firm, within the firm की बात करेंगे तो वो होगा हमारा इंटरनल। ये मैंने आपको बताया क्या इन दोनों का मतलब क्या होता है। चलिए अभी हम थोड़े से यहाँ पर और एलोबरेटिव तरीके से बात करें तो इसको हम कैसे समझ सकते हैं, देखिएगा। इंटरनल की मैं बात करता हूँ, तो टेक्नोलॉजी मैंने आपको बताया, टेक्नोलॉजी कितनी बड़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, मतलब टेक्निकल इकोनॉमी एक पॉइंट होना चाहिए, राइट। ये क्या टेक्नोलॉजी अपने आप सब कुछ कर पाएगी कि आपको मैनेजमेंट की काम और उसकी दिमाग की ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी तो मैनेजरियल इकोनॉमी भी कुछ ना कुछ तो होना ही चाहिए। ओके सर, इन सबको करने के लिए फाइनेंस लगता है, और फाइनेंस जब यहाँ पर आता है फोकस में तो सर रिस्क भी होती है, बराबर है। और सर रिस्क हो गया, मैनेजरियल हो गया, फाइनेंस हो गया, तो सर एक पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि सर प्रोडक्ट को आप जब बेचने जाओगे तो आपको कमर्शियल एस्पेक्ट पर भी ध्यान देना पड़ेगा। तो ये क्या हो गया, मैंने बात हो ही बातों में आपको पांच ऐसे मैंने टाइप्स बताए हैं, कौन से, जो इंटरनल इकोनॉमीज के होते हैं। तो इसको इसी तरीके से हम पढ़ेंगे, जैसे मैंने आपको बोला है थॉट प्रोसेस वैसे ही रखिए कि इंटरनली अगर इकोनॉमी डेवलप करनी है किसी फर्म को अपने ही फर्म के अंदर, तो टेक्नोलॉजी उसको अच्छी चाहिए, मैनेजरियल स्किल्स टॉप लेवल या फिर नीचे लेवल के लोगों की चाहिए, फाइनेंस की फैसिलिटीज़ बराबर होनी चाहिए, रिस्क कितना बेयर कर पा रहे हैं वो भी एक पॉइंट है, और कमर्शियल एस्पेक्ट तो आपको देखना ही देखना है। अब इन सभी के अंदर इकोनॉमी भी चलेगा, डिस इकोनॉमी भी चलेगा। इकोनॉमी और डिस इकोनॉमी क्या है वो हम जब टेक्स्ट से समझेंगे तो आपको समझ में आएगा। आइए वन बाय वन सबसे पहले हम देखते हैं। सो यहाँ पर हम डाइव इन कर चुके हैं किसके अंदर, इंटरनल पॉइंट के अंदर। उसमें भी हम देखेंगे इकोनॉमीज और डिस इकोनॉमीज कौन कौन सी है यहाँ पर, वो हमें देखना होगा। मैंने नाम आपको बता दिए, आइए one by one concept clear करते हैं। सो, दोस्तों अब सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं, हमने देखा है टेक्नोलॉजिकल, यानी कि टेक्नोलॉजी के साथ में ये काम कैसे होता है, ठीक है। सो, सबसे पहला पॉइंट हमारा यहाँ पर इंटरनल के अंदर है टेक्निकल, उसमें हम देखेंगे इकोनॉमीज और फिर हम देखेंगे डिस इकोनॉमीज, बराबर, ठीक है। सर होता क्या है, देखिए टेक्नोलॉजी आपने बढ़ाई, टेक्नोलॉजी आप खतरनाक लाए, खतरनाक मतलब आपने कंपोजिट टेक्नोलॉजी यूज़ करी। कंपोजिट टेक्नोलॉजी का मतलब क्या है, आप यहाँ पर इतनी सही तरीके से टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहे हैं कि आप मल्टीपल चीज़ें एक ही मशीन के साथ में कर सकते हैं, बराबर है। आपका बहुत ही ज़्यादा स्पेशलाइज्ड मशीन्स आपके पास में आ चुकी है, तो कंपोजिट टेक्नोलॉजी के साथ में आपने अच्छा कैपिटल इंट्रोड्यूस किया है, आपके पास में स्पेशलाइज्ड मशीन्स हैं। अच्छा, मशीन्स स्पेशलाइज्ड होने की वजह से जो आपका लेबर है वो लेबर भी अब आप स्पेशल स्किल्स वाले लेबर को आप मेंटेन कर पा रहे हैं। ये सब चीज़ें आपने बहुत सारी इंट्रोड्यूस करी, उसकी वजह से क्या हुआ, उसकी वजह से आपका यहाँ पर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो हो गया कम, बराबर है। जो पर यूनिट आप जिस हिसाब से कॉस्ट आ रही थी आपकी, अब वो हो चुकी है कम। ओके, तो एक पॉइंट तक तो फर्म ये सब चीज़ें कर पाती है। क्यों? आपके पास एक फैक्ट्री थी, बराबर है, तो जैसे आपके पास में एक फैक्ट्री थी, बराबर है, तो आपने एक फैक्ट्री के बाद बोला कि एक और फैक्ट्री बनाते हैं, आपने एक और फैक्ट्री बना ली, आपने कहा एक और बनाते हैं, ठीक है, हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर कार्स बनाएंगे, राइट, और दूसरी जगह क्या करेंगे, बोले हम यहाँ पर असेंबली कर लाइन डाल देंगे, यहाँ पर हम पार्ट्स बना देंगे, और दूसरी जगह क्या करेंगे, हम एक मैन्युफैक्चरिंग के बाद में डबल सेल के लिए भी कुछ काम करेंगे। आप ये सब करते गए करते गए, टेक्नोलॉजी लाते गए, बट एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद में क्या होगा कि आपका जो मैनेजमेंट है, आपका मैनेजमेंट उसको संभाल ही नहीं पाएगा, बराबर है, वो आपके लिमिट के बाहर जा चुका है। और यहाँ पर ये पॉइंट आता है कि आपके डिसइकोनॉमीज स्टार्ट हो जाएंगे। सो, जैसे हमने रिटर्न टू स्केल में देखा है कि पहले इंक्रीजिंग रेट पर आपका प्रोडक्शन इंक्रीज होता है तो आपकी कॉस्ट गिरती हुई जाती है, फिर वो कांस्टेंट लेवल पर आ जाती है, और फिर क्या होता है, डिमिनिशिंग रिटर्न टू स्केल के साथ में आपकी कॉस्ट भी इंक्रीज हो जाती है। तो रिटर्न टू स्केल में हमने कैसे देखा था, आपका ये प्रोडक्शन बढ़ा, कांस्टेंट हुआ और गिर गया, ये क्या था, प्रोडक्शन था, बराबर है, पी लिख रहा हूं मैं। बट अगर इसी चीज़ को आप कॉस्ट के हिसाब से देखेंगे तो जब आपका प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है तो मेरी कॉस्ट तो नीचे गिरेगी, बराबर है। देखिए इसको मैं अलग कलर से करता हूँ, आपको समझ में आएगा। तो ये आपका प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है तो मेरी कॉस्ट गिर रही है, आपका प्रोडक्शन कांस्टेंट हुआ, मेरी कॉस्ट कांस्टेंट हुई, जैसे आपका प्रोडक्शन गिरा मेरा यहाँ पर कॉस्ट भी इंक्रीज हो गया, राइट। इस हिसाब से रिटर्न टू स्केल के फंडे के हिसाब से यहाँ पर ऐसा ही होगा। कुछ टाइम तक तो फर्म टेक्नोलॉजी इंक्रीज करते करते सभी चीज़ों की वजह से इंटरनली वो इकोनॉमी को एंजॉय करेगी, but after a certain point of time that constant phase diminishing phase जब स्टार्ट होगा तो मेरा कॉस्ट इंक्रीज होना चालू हो जाएगा, बराबर है। यही चीज़ मैं आपको बताई है और यही चीज़ यहाँ पर टेक्स्ट में लिखी हुई है। देखिए इंटरनल इकोनॉमीज हम यहाँ पर देख रहे हैं और डिसइकोनॉमीज क्या हो रहा है बच्चों, large scale production associated with economies of superior techniques, right. A firm increases its scales of operations, especially capital equipment आ गया, अवेलेबल क्या है उसके पास मोर एफिशिएंट मशीनरी है जो मैंने हाईलाइट कर रहा है आपसे वही पढ़िए, और उससे क्या होता है lower cost of per unit of output निकलता है। अब देखिए हुआ क्या है उससे, अमाउंट ऑफ लेबर जो है वो आपका क्या हो गया है, प्रोडक्शन इंक्रीज होने की वजह से वो एफिशिएंट हो गया है। आपके पास में क्या है, greater degree of division of labour है, मतलब आप लेबर को आप डिवाइड कर सकते हैं, स्पेशलाइज कर सकते हैं, उस हिसाब से उनका कॉस्ट पर यूनिट भी डिक्लाइन हो जाएगा। बट होता क्या है, however beyond a certain point firm experiences net diseconomies of scale. उसकी वजह से क्या होता है, हैज रीच्ड अ साइज, वो ऐसी साइज पे पहुंच गए हैं कि बस अब वह सैचुरेशन आ चुका है। Almost all the possibilities of division of labor and employment of more efficient machinery, further increase in the size of the plant will bring about higher long run cost.
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मतलब अब आपने और इंक्रीज किया तो आपका लॉन्ग रन कॉस्ट बढ़ जाएगा। इसकी वजह से क्या होगा, अब आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, बराबर है, प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं हो पा रहा है और आपके ऑपरेशन बहुत ही ज़्यादा बड़े हो चुके हैं। तो ये इंटरनली टेक्नोलॉजी इंपॉर्टेंट है, बट इंटरनल लेवल पर टेक्नोलॉजी पहले इकोनॉमी फेज में जाते हैं, फिर डिस इकोनॉमी में जाते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या हमारा, मैनेजरियल, मतलब कि मैनेजरियल स्किल्स जितनी मस्त होगी उतना आपका इंटरनली आप इकोनॉमी इंजॉय करेंगे। और उसके बाद में यहाँ पर डिस इकोनॉमी कैसे आएगी, let's see. अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर सेकंड पॉइंट क्या है मैनेजरियल का। मैनेजरियल इकोनॉमीज डिस इकोनॉमीज क्या है, जैसे जैसे आपका स्केल ऑफ ऑपरेशन बढ़ता जाता है, आपके पास में किस चीज़ की लिबर्टी है। अब आप आपके लेबर को अच्छे से डिवाइड कर पाए हो तो आप उसको आपके मैनेजरियल सेगमेंट में भी यूज़ कर सकते हो। मीन्स अब आप क्या करोगे, आपके सेल्स डिपार्टमेंट को आप और ब्रेक कर दोगे। जैसे आप बोलोगे कि सेल्स डिपार्टमेंट में हमारा कस्टमर का सर्विस अलग है, एक्सपोर्ट अलग है, इंपोर्ट अलग है, व्हाटएवर, ठीक है। तो आपने वो किया तो आपका प्रोडक्शन मैनेजर अलग बन गया, सेल्स मैनेजर अलग बन गया, तो अलग अलग मैनेजर्स बन गए, सबका स्पेशलाइजेशन आ गया, तो मस्त काम आपका यहाँ पर चालू हो जाएगा। देखिए यही लिखा हुआ है मैनेजरियल इकोनॉमीज एंड डिसइकोनॉमी। आप क्या करेंगे, refers to reduction in managerial cost. आपका मैनेजरियल कॉस्ट कम होना चाहिए, आप सही तरीके से काम करोगे उस चीज़ को इकोनॉमी कहते हैं, मैनेजरियल इकोनॉमी। तो क्या करेंगे आप, production manager, sales manager, finance manager, ऐसे सब बना देंगे। सेल्स को आप स्प्लिट कर देंगे सेपरेट सेक्शंस के अंदर। तो ये जो डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ डिसीजन मेकिंग हो रहा है, या फिर हम कहें एक तरीके से जो आपका मैकेनाइजेशन चालू हो गया है, उसकी वजह से आपकी एफिशिएंसी बढ़ गई है, प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज हो गई है। बट जैसा कि आपको पता है एक टाइम के बाद क्या होगा, इतने डिपार्टमेंट्स बना दोगे तो कम्युनिकेशन अच्छा नहीं होगा, लेंदी कम्युनिकेशंस हो जाएंगे, रेड टेपिज्म स्टार्ट हो जाएगा, और क्या होगा यहाँ पर ब्यूरोक्रेसी स्टार्ट हो जाएगी, और क्या होगा यहाँ पर कॉम्प्लेक्स मैनेजरियल स्ट्रक्चर बनने की वजह से आपका यहाँ पर डिसइकोनॉमी फेज स्टार्ट हो जाएगा। और यही सारे पॉइंट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं। Communication at different level becomes difficult, resulting in delays in decision making, exercise control, coordination, structure becomes more complex, bureaucracy, red tapism, lengthening of communications lines and so on. ये हमने देखा सेकंड पॉइंट मैनेजरियल, ठीक है। Let's move on to our next point. छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, इनको कॉन्सेप्चुअली हम समझते जा रहे हैं, देखते जा रहे हैं। कमर्शियल इकोनॉमीज एंड डिसइकोनॉमीज, ठीक है। अब कमर्शियल का पॉइंट यहाँ पर क्या है, let's see. Commercial का मतलब ये दोस्तों कि जो आप रॉ मटेरियल खरीद रहे हो, आपका अगर स्केल ऑफ ऑपरेशन बहुत बड़ा हो गया है तो आप बल्क में खरीदोगे, बल्क में खरीदोगे तो आपको डिस्काउंट्स मिलेंगे, डिस्काउंट्स मिलेंगे तो आपका कॉस्ट कम होगा, राइट। और जो आपके एक्सपेंडिचर है, एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर है, वो नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ने की वजह से, आउटपुट बढ़ने की वजह से पर यूनिट उसका कम हो जाएगा एडवर्टाइजिंग कॉस्ट। अब बिल्कुल सही बात है। और क्या कर सकते हैं आप, अब आप इतने बड़े स्केल पर ऑपरेट कर रहे हैं तो आप अपने बाय प्रोडक्ट्स को भी बेच सकते हैं, आप स्क्रैप ज़्यादा बेच सकते हैं, राइट। ये सब चीज़ें आप छोटी छोटी आपके कमर्शियल इकोनॉमी को आपको बढ़ाएगी। But after your optimum level क्या होगा, अब एडवर्टाइजिंग कॉस्ट आपको भारी पड़ने लग जाएगी क्योंकि अब आपके आउटपुट इंक्रीज नहीं हो रहे हैं, तो वहां से डिस इकोनॉमी स्टार्ट हो जाएगी, एज सिंपल एज that. देखिए कमर्शियल का मतलब यहाँ पर क्या है, लार्ज वॉल्यूम ऑफ गुड्स बना रहे हैं तो लार्ज वॉल्यूम में आपको मटेरियल कंपोनेंट चाहिए। लार्ज फर्म हो, बल्क में आप ऑर्डर करोगे तो लोअर प्राइसेस आप इंजॉय कर पाओगे, बराबर है। मार्केटिंग आप कर रहे हो अच्छे से कर पाओगे आप, एडिशनल आउटपुट आपको मिलेगा। लार्ज फर्म्स है तो आपको किस चीज़ का बेनिफिट मिलेगा, एडवर्टाइजिंग का बेनिफिट मिलेगा। क्यों? क्योंकि आपका advertising cost per unit of output गिरेगा। लार्ज फर्म से वो और क्या कर सकती है, वो सेल कर सकती है अपने बाय प्रोडक्ट्स को भी। जो चीज़ें मैंने बोली है वो सब आपको यहाँ पर मिल रही है, ठीक है। और ये सभी चीज़ें अनप्रॉफिटेबल होती है स्मॉल फर्म के लिए, बट हम लोगों के लिए यानी कि स्केल ऑफ ऑपरेशन जिनका बड़ा है उनको फ़ायदा करेगी, बट ऑप्टिमम सेल के बाद में अब आपको नुकसान होना चालू हो जाएगा। तो ये देखा हमने कमर्शियल एस्पेक्ट, मैं लास्ट में पूरा आपको समरी देने वाला हूँ, ठीक है। अगला एस्पेक्ट क्या है हमारा, अगला एस्पेक्ट है हमारा फाइनेंशियल इकोनॉमीज एंड डिसइकोनॉमीज का। अब देखिए फाइनेंशियल मतलब क्या है, a large firm has advantages over small firms. Obviously किस चीज़ में, फाइनेंस में, यानी कि उनके पास में फाइनेंस की फैसिलिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, राइट right? जैसे बेटर सिक्योरिटी टू बैंकर्स, वो एडवांसेस अवेल कर सकते हैं, बैंक्स उनको ज़्यादा लोन देंगे, ज़्यादा एडवांसेस देंगे क्योंकि इनके पास में सिक्योरिटी ज़्यादा है देने के लिए। स्मॉल फर्म्स के पास नहीं है, इनके पास में गुडविल होती है, इन्वेस्टर्स होते हैं, राइट। वो क्या प्रेफर करेंगे कि उनके शेयर्स मिल जाए हमको, और उनके शेयर्स रेडीली सोल्ड भी हो सकते हैं इन the market. सो ये सब चीज़ें हैं जो धीरे धीरे इकोनॉमी इंजॉय तो करेंगी फाइनेंस वाली, बट आफ्टर अ पॉइंट क्या आएगा, डिस इकोनॉमी। कैसे आएगा, देखिए, these cost of raising finances will rise more than proportionately after the optimum scale of production. तो यही होगा, उनकी डिस इकोनॉमी यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ये था फाइनेंस। और लास्ट में क्या है, रिस्क बियरिंग इकोनॉमीज। इसका मतलब क्या है, it is said that a large business will diverse and multi production capability is in a better position to withstand economic ups and downs and therefore enjoys economies of risk bearing. However, risk may increase if diversification instead of giving a cover to economic disturbance increases these. ये पूरा काट देना, पूरा जो रीड किया मैंने एज it is, इसको फिर से बोल रहा हूँ। अब देखिए दोस्तों, रिस्क बियरिंग जो हमारा ये वाला पॉइंट है, फिफ्थ पॉइंट, रिस्क का मतलब क्या है, आपका रिस्क बियरिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि आप आपके रिस्क को डिवाइड कर देते हो। क्यों? क्योंकि अब आपने बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिफाई कर लिया अपना बिजनेस। टाटा के इतने सारे सेगमेंट्स है, रिलायंस के इतने सारे सेगमेंट्स है, मतलब क्या है कि हर सेगमेंट अपने आप में प्रॉफिटेबल तो होना ही चाहिए, बट अगर नहीं भी होता है तो उनके पास में ऐसा नहीं कि पूरी कंपनी एट वंस डूब जाएगी, राइट right? यही बात लिखी हुई है कि जितना डाइवर्सिफिकेशन होगा, जितना मल्टी प्रोडक्शन कैपेबिलिटी होगी, वो उतना ही बेटर पोजीशन के अंदर होंगे। सो, बस बाद में क्या होगा कि डाइवर्सिफिकेशन के साथ में आपके रिस्क इंक्रीज भी हो जाएगी। So instead of giving a cover to economic disturbance increases these, उसका वहां पर रिस्क और बढ़ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये इंटरनल के हमने पांच पॉइंट्स कवर कर लिए। सबसे पहले हमने क्या देखा, टेक्निकल, फिर हमने देखा मैनेजरियल, फिर कमर्शियल और फाइनेंस, और लास्ट में रिस्क। इस तरीके से पांचों पॉइंट हमने देखे और यही पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर भी बताए थे। अगर आप ध्यान से देंगे कि देखिए टेक्नोलॉजिकल, मैनेजरियल, फाइनेंस और कमर्शियल और रिस्क, ठीक है। तो हमारे टेक्निकल और इन सभी पॉइंट्स के साथ में इंटरनल फिनिश होता है।
अब हमें देखना है एक्सटर्नल में क्या क्या पॉइंट्स है और एक्सटर्नल में इकोनॉमीज और डिस इकोनॉमीज क्या है। Let's see. अब भाई और बहनों, एक्सटर्नल इकोनॉमीज और डिस इकोनॉमीज के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। चलो, तो एक्सटर्नल के बारे में हमने क्या बात करी थी? सो इंटरनल को हम एक तरफ रखते हैं। इंटरनल हमने क्या बात करी थी? इंटरनल हमने बात करी थी कि sir with in the organisation जो कुछ भी चल रहा है विद इन, उन सबको हम इंटरनल इकोनॉमीज और इकोनॉमीज में हम इंक्लूड करते हैं, ठीक है। और एक्सटर्नल में हम क्या करेंगे? एक्सटर्नल में सर आपने कुछ भी नहीं किया है, आपने मतलब कि फर्म ने कुछ भी नहीं किया है, बट बाहर के माहौल की वजह से इंडस्ट्री में जो चेंजेस आ रहे हैं, राइट, और इंडस्ट्री में चेंजेस आने की वजह से जो आपका बिजनेस ईजी हो रहा है, आपका जो प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है, वो आपके लिए इकोनॉमी हो जाएगा, और नहीं हो रहा है उल्टा उसमें इफेक्ट आ रहा है तो वो डिस इकोनॉमी हो जाएगा। As simple as that. So external का यहाँ पर फैक्टर क्या हुआ? इंडस्ट्री स्पेसिफिक जब हम बात करते हैं, एक्सटर्नली जब हम बात करते हैं, हमने कुछ भी नहीं किया है, हमारे मैनेजर्स ने कोई अच्छा काम नहीं किया है, हमने कोई अच्छी टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस नहीं की है, और और क्या क्या पॉइंट देखे हमने? मैनेजरियल देखा, टेक्निकल देखा, हमने कमर्शियल एस्पेक्ट देखा, हमने देखा फाइनेंस एस्पेक्ट, और लास्ट में हमने देखा रिस्क बियरिंग कैपेसिटी। तो ये सब चीज़ें इंटरनल में थी। हमने जब ये सब नहीं किया है, इसका मतलब कि ऑटोमेटिकली हमारा इंडस्ट्री ग्रो हो रहा है, तो उसकी वजह से हमको भी फायदा हो रहा है, राइट। इंडस्ट्री में टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, इंडस्ट्री में कंपटीशन बढ़ रही है, इंडस्ट्री में बहुत सारे प्लेयर्स आ गए हैं नए नए, इंडस्ट्री में जो रॉ मटेरियल लगता है वो सस्ता हो गया है, नए नए सस्ते रॉ मटेरियल्स हमारे सामने आ रहे हैं, तो वो इनोवेशन हम नहीं कर रहे हैं, वो इनोवेशन इंडस्ट्री में हो रहा है, उसकी वजह से हमको फ़ायदा मिल रहा है, तो वो हमारे लिए इकोनॉमी। और वो चीज़ें जब हमारे लिए फ़ायदा न करे और नुकसान करे तो वो हमारे लिए डिस इकोनॉमी हो जाता है, ठीक है। सो ये कॉन्सेप्ट है एक्सटर्नल इंटरनल का, जो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। अब यहाँ पर हमें कैसे देखना होगा, देखिए जो चीज़ें मैंने आपको समझाई वो यहाँ पर लिखी हुई है। अब देखिए इसी चीज़ को टेक्स्ट में कैसे लिखा हुआ है कि internal economies are economies enjoyed by a firm, firm enjoy करती है, बराबर है, on account of what? On account of use of greater degree of division of labour. उसने अपना लेबर का डिवीजन किया, स्पेशलाइज मशीनरी लाए, आउटपुट उसका इंक्रीज हुआ, सी ओ पी कम हुआ, तो वो इंटरनल है उस सेंस में कि जो भी काम हुआ है वो अंदर से हो रहा है, ठीक है। एक्सटर्नल में क्या हो रहा है? एक्सटर्नल इकोनॉमीज और डिस इकोनॉमीज जो होती है दोस्तों, which accrue to firm as a result of expansion in the output of whole industry. पूरा इंडस्ट्री अगर बढ़ रहा है, उसका साइज बढ़ रहा है, उसका आउटपुट बढ़ रहा है, उसके इनपुट की क्वालिटी इंक्रीज हो रही है, उसका इंपैक्ट हमारे ऊपर जो आ रहा है वो हमारे लिए एक्सटर्नल इकोनॉमी होगा या डिस इकोनॉमी होगा। Okay, they are not dependent on the output level of individual firms. Individual level की बात चली नहीं रही यहाँ पर। They are external in the sense that they accrue to firms not out of their internal situation but from outside, that is due to expansion of the industry. These are available to one or more of the firms in the form of. अब ये अलग अलग तरीके से अलग अलग फर्म्स को अवेलेबल हो सकते हैं। देखिए इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं हम।
Plastic industry. अब प्लास्टिक इंडस्ट्री में यहाँ पर जो गवर्नमेंट पॉलिसीज आए उसके वजह सिंगल यूज प्लास्टिक्स को मोस्ट ऑफ the places में बैन किया जा रहा है, स्टेट्स में बैन किया जा रहा है। तो क्या हो रहा है अब प्लास्टिक इंडस्ट्री में यहाँ पर इंडिविजुअल फर्म्स क्या कर रही थी, उससे कुछ मतलब था क्या? नहीं, पूरी इंडस्ट्री खतरे में आ गई। पूरी इंडस्ट्री का जो रॉ मटेरियल था वो ही यहाँ पर कॉस्टली हो गया है, वही अवेलेबल नहीं है, उसकी सप्लाई मार्केट में नहीं है, तो फर्म्स उसको खरीद ही नहीं पा रही है। तो इंडस्ट्री की हरकत की वजह से इंडिविजुअल फर्म्स को वो डिसइकोनॉमी जैसे क्रिएट हो गया, राइट right? इसका उल्टा करेंगे तो इकोनॉमी हो जाएगा। कुछ रॉ मटेरियल का चीप हो जाना, नए नए इनोवेटिव रॉ मटेरियल को इंट्रोड्यूस कर दिया गया, तो अब जो फर्म्स की कॉस्ट है वो कम हो गई। आपको बात आ रही समझ में? जैसे हम देखते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है किसका, फर्नीचर का। ओके, सो फर्नीचर के मैन्युफैक्चरिंग में एक तो प्रॉपर सेंचुरी प्लाईवुड होता है, एटीन इंचेस का हम यूज़ करते हैं, उस पर पॉलिश किया जाता था पहले। अब क्या हो रहा है, पॉलिश की कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा लगती थी, बट अब टेक्नोलॉजी के साथ में धीरे धीरे इस इंडस्ट्री में फ़ायदा क्या हो गया कि वो पॉलिश की बजाय अब आ गया है सनमाइका। सनमाइका उनको थोड़ा सस्ता पड़ता है। सनमाइका से और आप इधर आ जाएंगे तो क्या दूसरी टेक्नोलॉजी आ गई पी यू की, राइट, वहाँ पर वो पॉलिश करते हैं, एनिमेशन के थ्रू करते हैं, तो एनिमेटेड फिल्म्स जो होती है वो ज़्यादा और सस्ती पड़ती है। तो ये सब नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, तो वो सस्ती हो रही है किसको, हम लोगों को नहीं, सप्लायर्स को, और वही वो चीज़ हमको महंगी करके बेच रहे हैं, बट उन लोगों के लिए वो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड इंक्रीज होने की वजह से उनके लिए वो इकोनॉमी है। तो ये बात आपको थोड़ा सा आउटलुक मिल गया होगा कि यहाँ पर एक्सटर्नली कैसे हमको बातें समझनी है। सबसे पहला यहाँ पर क्या होगा, वही पॉइंट जो मैंने बोला आपको, क्या, cheaper raw material and capital equipment. ठीक है, तो चीपर रॉ मटेरियल कैसे, मतलब इंडस्ट्री एक्सपैंड हो रही है, एक्सप्लोरेशन हो रहा है, नए नए चीपर रॉ मटेरियल को ढूंढा जा रहा है, मशीनरीज निकाली जा रही है, उससे क्या हो रहा है, डिमांड बढ़ रही है। डिमांड बढ़ रही है तो क्या हो रहा है कि कैपिटल रिक्वायरमेंट्स कंपनीज की ज़्यादा बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है तो उससे क्या हो रहा है कि जितने ज़्यादा लोग डिमांड कर रहे हैं तो लार्ज स्केल पर कॉम्पिटिटिव प्राइसेस हमारे सामने आ रही है और सी ओ पी उनका कम हो रहा है और प्रॉफिटेबिलिटी उनकी बढ़ रही है। ठीक है, तो चीप रॉ मटेरियल्स अवेलेबल होना ये इकोनॉमी है एक तरीके से। ठीक है, चलिए सो चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है, टेक्नोलॉजिकल एक्सटर्नल इकोनॉमीज। अब देखिए टेक्नोलॉजिकल यानी पूरी इंडस्ट्री में नई नई टेक्नोलॉजी आ जाना। When the whole industry expands it may result in the discovery of new technical knowledge, the use of improved and better machinery. This will change the technical coefficient of production and enhance the productivity. उसकी वजह से C O P कम हो जाएगा, मतलब पूरी इंडस्ट्री की टेक्नोलॉजी बढ़ जाना। Okay, next, development of skilled labour. धीरे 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 आप काम करते करते जो लेबर्स है वो स्किल्ड हो गए कि इस इंडस्ट्री में तो ऐसे ही काम होता है, तो जितने ज़्यादा स्किल्ड लेबर होंगे उतना कम टाइम लेंगे, उतना सी ओ पी हमारा कम हो जाएगा और प्रॉफिट बढ़ेगा। As simple as that. When an industry expands in an area, the labourers in that area are well accustomed with the different productive process. अब उनको समझ में आ गया है, ठीक है, कि कैसे काम चलता है, and tend to learn a good deal from experience. As a result, with the growth of the industry in an area, a pool of trained labour is developed.
and which has a favourable effect on the level of productivity. तो यहाँ पर लेबर का स्किल्ड होना, रॉ मटेरियल सस्ता मिलना, टेक्नोलॉजी का बढ़ना, ये सब क्या हो रहा है, एक फॉर्म के अंदर नहीं हो रहा है, वो क्या हो रहा है, इंडस्ट्री के अंदर हो रहा है, जिसका फायदा किसको मिल रहा है, इंडिविजुअल फर्म्स को मिल रहा है, फायदा मिल रहा है, इसलिए इकोनॉमी बोला जा रहा है। जब नुकसान हो जाएगा तो क्या होगा, डिस इकोनॉमीज हो जाएगा, हम नुकसान देखेंगे बाद में, ठीक है। फोर्थ पॉइंट क्या है यहाँ पर, एंसिलरी इंडस्ट्रीज। एंसिलरी इंडस्ट्री मतलब रेस्टोरेंट बिजनेस चल रहा था, हम जाते थे रेस्टोरेंट में खाते थे, बट एंसिलरी यहाँ पर एक बड़ा अलग ही अपने आप में क्या निकल गया, एक पूरी इंडस्ट्री बन चुकी है। सो यहाँ पर बेस्ट एग्जांपल क्या होगा एंसिलरी मार्केट का। हमारे पास में ऑलरेडी मार्केट है किस चीज़ का, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का। इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का मार्केट होने के बाद में एक नया एंसिलरी आइटम, जैसे उसका रिपेयरिंग के सर्विसेज। अभी रिसेंट एग्जांपल हमारे पास में क्या है, अर्बन क्लैप, राइट। उन्होंने क्या स्टार्टअप किया, उन्होंने स्टार्टअप किया कि आपके पास में अप्लायंसेज है, सब चीज़ें हैं, हम घर आएंगे आपको सर्विसेज देंगे, हम रिपेयर करेंगे, हम आपको वहाँ पर पार्ट्स रॉ मटेरियल ला के देंगे, वहाँ पर हम पार्ट्स लगाएंगे और आपसे कॉस्ट लेके निकल जाएंगे। तो एक मेन मार्केट की वजह से एंसिलरी मार्केट्स बहुत सारे डेवलप हो चुके हैं और जिसकी वजह से कंपटीशन प्राइजेस बढ़ रहे हैं और कंपटीशन प्राइजेस बढ़ने की वजह से सब लोग अपना अपना प्रॉफिट कमा रहे हैं। और यही बात लिखी हुई देखिए, expansion of industry encourages the growth of a number of ancillary industries, जो स्पेशलाइज करते हैं किन चीज़ों में, वो सप्लाई करने में कि रॉ मटेरियल हम सप्लाई करेंगे, टूल्स हम देंगे, मशीनरी को दूसरे लोग दे रहे हैं, कंपोनेंट को रख रहे हैं कोई कोई लोग, रिपेयर की सर्विसेज दे रहे हैं, जो मैंने आपको एग्जांपल दिया, राइट। तो बड़े बड़ी ब्रांड्स क्या कर रही है, वो उन एंसिलरी इंडस्ट्री को साथ में ले रही है। वो बोलेगी कि हमारे एसीज ये हैं और ये जो पर्सन है यानी कि ये जो कंपनी है वो आपको साल भर तक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर फ्री सर्विसेज देगी। जैसे यूरेका फोर्ब्स, यूरेका फोर्ब्स के आप एक्वागार्ड लीजिए, कुछ भी लीजिए, तो वो क्या बोलेंगे, वो बोलेंगे एक महीने का कॉन्ट्रैक्ट लीजिए, फ्री सर्विसेज, हम घर आके रिपेयर करेंगे, फिल्टर चेंज करेंगे, एवरीथिंग, राइट। तो ये क्या हो रहा है, एंसिलरी सर्विसेज और एंसिलरी बिजनेस क्रिएट हो रहे हैं। तो ये इंडस्ट्री की वजह से हो रहा है, इंडस्ट्री एक्सपैंड हो रही है, तो नया नया मार्केट भी आ रहा है। तो ये हो गया इकोनॉमी, ठीक है। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, अगला पॉइंट है ट्रांसपोर्टेशन और मार्केटिंग फैसिलिटीज बहुत खतरनाक हो गई है। ट्रांसपोर्टेशन में यहाँ पर आप रेस्टोरेंट बिजनेस की बात कर सकते हैं। रेस्टोरेंट बिजनेस में पहले आपको रेस्टोरेंट में जाके खाना पड़ता था, अब डिलीवरी का पूरा एक नया मार्केट ही बन गया है। स्विगी आपको घर ला के देगा, जोमेटो आपको घर ला के देगा, राइट। तो ये सब चीज़ें क्या हो रही है, ये ऊपर एंसिलरी मार्केट में भी एग्जाम्पल फिट बैठेगा और यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन में भी फिट बैठेगा। Okay, so better transportation and marketing facilities, क्या नेटवर्क बड़ा हो गया है, एफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन हो गया है, क्या हो रहा है, running this services by themselves, company खुद ही ये सब कर रही है, सी ओ पी उनका कम हो रहा है इसकी वजह से, कम्युनिकेशन सिस्टम टेक्नोलॉजी की वजह से मॉडर्नाइज हो चुका है, तो ये सब फायदे मिल रहे हैं। And the last point is economies of information. Information आपके पास में आज रेडिली अवेलेबल है हर चीज़ की, आपके पास में फिगर्स अवेलेबल है, आपके पास में दूसरी कंपनीज की इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, आप खुद की परफॉर्मेंस चेक करने के लिए आपके सारे डेटा आपके पास में अवेलेबल है, आप चेक कर सकते हैं कि आप कहाँ लैक कर रहे हैं और कहाँ आप अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल हमने सिक्स पॉइंट्स कौन कौन से देखे, अभी इकोनॉमीज की हमने बात करी है सिर्फ। हमने सबसे पहला इकोनॉमी देखा एक्सटर्नल में क्या, कि अगर आपके पास रॉ मटेरियल सस्ता मिलने लग गया आपको, दूसरा, टेक्नोलॉजी मस्त हो गई। तीसरा, आपको लेबर्स स्किल्ड मिलने लग गए हैं, ठीक है, वो लोग तैयार हो गए हैं। चौथा और पांचवा साथ में कि एंसिलरी मार्केट्स तैयार हो गए और ट्रांसपोर्टेशन बेटर हो गया है। And the six is information का आपके पास में इकोनॉमी है। सर ये सब फायदे एक्सटर्नल हो रहे हैं, बट सर नुकसान भी तो हो सकते हैं। ट्रांसपोर्टेशन जिसको आप बोल रहे हो वो बहुत महंगा हो जाएगा। सर एक ही जगह पूरा एरिया बन गया, सारे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स उसी एरिया में बन रहे हैं, तो सर वहाँ तक पहुँचना और कठिन हो गया, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ने लग जाएगी। सर धीरे धीरे एक ही जगह सारे मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज बन जाएगी तो पोल्यूशन कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। गवर्नमेंट वहाँ पर बोलेगी कि अब आप और फैक्ट्रीज यहाँ पर नहीं लगा सकते, ये फैक्ट्री रेस्ट्रिक्टेड एरिया है, आप यहाँ पर ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। मतलब सर इंडस्ट्री एक्सपैंड हो रही है, प्लेयर्स आ रहे हैं, कॉम्पिटिशन बढ़ रही है, तो उसका नुकसान भी है ना सर। रॉ मटेरियल जो चाहिए वो चीप हो गया है तो डिमांड बढ़ चुकी है, पर उसकी मार्केट में सप्लाई नहीं है, तो सर हम वहीं के वहीं आके खड़े हो गए, राइट। तो इन्हें हम क्या बोलेंगे, इन्हें हम बोलेंगे डिस इकोनॉमीज। और यही चीज़ लास्ट स्टेंजा में यहाँ पर लिखी हुई है, हाउएवर एक्सटर्नल इकोनॉमी में cease if there are certain disadvantages. क्या होंगे ये देखिए, diseconomies in rise various factor prices, raw material, capital goods, skilled labour, ये इंक्रीज हो रहे हैं। इनकी इंक्रीजिंग डिमांड से क्या हो रहा है, प्रेशर आ रहा है इनपुट मार्केट के ऊपर और इनकी सप्लाई कम होती जा रही है। क्यों? बहुत सारी फर्म्स हो गई है एक ही जगह पर, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, पोल्यूशन, ये सब बढ़ रहा है और गवर्नमेंट क्या कर रही है, वो रेस्ट्रिक्ट कर रही है, प्रोहिबिट कर सकती है कि अब इसके बियॉन्ड आपकी इंडस्ट्री एक्सपैंड नहीं कर सकती है। सो, यहाँ पर दोस्तों हमने दोनों चीज़ों को डिस्कस कर लिया है। आइए थोड़ी उसी उसकी समरी हम देखते हैं किस तरीके से हम उसको समझ सकते हैं। पूरा इंटरनल और एक्सटर्नल को हमने यहाँ पर कवर किया है। आपके मॉड्यूल में जितना कवरेज है सीए फाउंडेशन लेवल पर वो हमने देखा है। सो सो यहाँ पर दोस्तों इंटरनल एक्सटर्नल आपको इस तरीके से दिख रहा होगा। इंटरनल में हमने जो कोड वर्ड यहाँ पर समझा है वो क्या समझा है, यहाँ पर आपको इस हिसाब से चलना है कि that internal is because within firm, एक फर्म के अंदर के जब हम बात कर रहे हैं उसके रीजंस की वजह से जो भी उसमें प्रोग्रेस हो रही है वो इकोनॉमीज और नहीं हो रही है वो डिस इकोनॉमी, ठीक है। और एक्सटर्नल की जब हम बात करते हैं तो हम यहाँ पर बात करते हैं इंडस्ट्री के हिसाब से, राइट। इंडस्ट्री में जो चेंजेस हो रहे हैं एक्सटर्नली उसके हिसाब से हमारे अंदर जो चेंजेस हो रहे हैं वो एक्सटर्नल बोलने में आता है। ओके, सो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट क्या हो जाएगा, इंटरनल में हमने देखा इंटरनल how, तो हमने इसको लॉजिकली समझा था कि इंटरनल इकोनॉमीज क्या हो सकती है, डिसइकोनॉमी उसके साथ में ही हो सकती है। दैट सबसे पहले टेक्निकल, टेक्निकल को संभालने वाले लोग कौन होते हैं, मैनेजरियल स्किल्स, मतलब मैनेजरियल कॉस्ट यहाँ पर आ जाती है। इन सब में दो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो क्या है, कमर्शियल एस्पेक्ट और साथ में फिनेंस।
इन दोनों का आपको ध्यान रखना पड़ता है। और उसके बाद में हम आते हैं फाइनल बात पे, रिस्क बियरिंग कैपेसिटी। तो इन सब में इकोनॉमी और डिस इकोनॉमी साथ में चलती है, वो हमने यहाँ पर कवर किया, ठीक है। तो टोटल पांच टाइप का इंटरनल में हमने कवर किया। अब इसके बाद में एक्सटर्नल में जैसे ही हम आए तो एक्सटर्नल में इकोनॉमीज में हमने सबसे पहले क्या पॉइंट देखा कि आपका रॉ मटेरियल चीप हो जाना और उसको इजीली अवेलेबल हो जाना, ये सबसे बड़ा इंडस्ट्री में का फ़ायदा है, जिसकी वजह से इंडस्ट्रीज़ के जो फर्म्स हैं उनको भी फ़ायदा होता है। इतना ही नहीं, रॉ मटेरियल आपका चीप हो गया, बराबर है, सब चीज़ें आपको ईजिली अवेलेबल यहाँ पर हो रही है। दूसरा पॉइंट है टेक्नोलॉजिकल, यहाँ पर भी मतलब टेक्नोलॉजी की हेल्प आपको मिलती है इंडस्ट्री की वजह से, तो टेक्नोलॉजिकल फ़ायदा भी आपको मिलता है। ओके, इतना नहीं, लेबर्स टाइम टू टाइम काम करते करते स्किल्ड होते जाते हैं, तो स्किल्ड सेट ऑफ लेबर्स तैयार होते जाता है, राइट, तो वो आपको फ़ायदा मिल जाता है। तो लेबर हो गया, रॉ मटेरियल हो गया, टेक्नोलॉजी हो गई, और क्या आपको इंडस्ट्री की वजह से फ़ायदा मिलता है? तो देखिए ये दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो साथ में देखे थे हमने। एक तो एंसिलरी मार्केट्स बहुत सारे क्रिएट हो जाते हैं, राइट, तो एंसिलरी मार्केट्स की वजह से आपका बिजनेस बढ़ता है और इंडस्ट्री का बिजनेस भी बढ़ ही रहा है। और ट्रांसपोर्टेशन जो आपका है वो यहाँ पर चीप हो जाता है और इफेक्टिव हो जाता है, तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट एक यहाँ पर पॉइंट था। और इन सब चीज़ों का जो मेन पॉइंट है वो है इंफॉर्मेशन। आजकल इंफॉर्मेशन सब चीज़ अवेलेबल है, तो इसकी वजह से आपको इकोनॉमी क्रिएट होती है। तो इकोनॉमीज तो हो गया, चलो हमको समझ में आ गया, बट यही चीज़ पलट जाती है जब क्या होता है कंपनीज के साथ में, ये इनको नुकसान करने लग जाती है। इतना सारा कंपटीशन हो जाने पर, सभी एक जगह इतने सारे बिजनेस आ जाने से ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाती है, रॉ मटेरियल चीप हो गया है, डिमांड बढ़ गई है, तो क्या हो रहा है, अब वो अवेलेबल नहीं है, सप्लाई उसकी नहीं हो पा रही है, तो यहाँ पर प्रेशर क्रिएट होता है इनपुट इंडस्ट्री के ऊपर, और फिर वो धीरे धीरे क्या होता है, डिटोरिएट होना चालू हो जाती है, राइट। इस तरीके से लेबर का भी अगर आप बात करेंगे, स्किल्ड लेबर हो रहे हैं तो आपको क्या लगता है स्किल्ड लेबर क्या सस्ते ही मिलेंगे आपको? स्किल्ड होते जा रहे हैं तो लेबर का एक टाइम के बाद में सैचुरेशन आने के बाद में उनकी भी प्राइसेस बढ़ती जाएगी और आपको फ़ायदा होना कम हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें हैं जो यहाँ पर गवर्नमेंट भी बीच में इंटरफेयर कर सकती है, बोल सकती है कि अब आपकी जो इंडस्ट्री है वो इसके बियॉन्ड एक्सपैंड नहीं कर सकती है, आपको यहाँ रोकना होगा, तो वो वहाँ पर बात रुक जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको किस बात का ध्यान रखना होगा ये पढ़ने के बाद में, आप बस इस सेंटेंस को याद रखिएगा कि एक लेवल के बाद में अगर आपने स्केल में इंक्रीज किया, मतलब increase in scale beyond optimum level, optimum level के ऊपर जैसे ही गए आप और आपने इंक्रीज किया आपका स्केल और ज़्यादा, क्यों? अच्छा, इंक्रीज करना क्यों ज़रूरी था? इंक्रीज करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इंक्रीज करते हैं, लार्ज स्केल प्रोडक्शन पर जाते हैं तो इकोनॉमीज क्रिएट होती है। बट अगर आप ऑप्टिमम लेवल पर नहीं रुके ना दोस्तों, तो क्या होगा पता है आपको? तो फिर आप जाएंगे नीचे, मतलब increase in scale beyond optimum level leads to leads to what? Leads to diseconomies.
इस सेंटेंस को आप ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा आपको, एम सी क्यू में भी इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। तो बस आपको क्या ध्यान रखना है कि इकोनॉमीज कब होती है, जब लार्ज स्केल प्रोडक्शंस होते हैं, लार्ज स्केल प्रोडक्शन, तो एक फर्म को जो फ़ायदा मिलता है वो उसके लिए इकोनॉमी होती है। तो ये हो गया इंटरनल इकोनॉमी। और अगर हम एक्सटर्नल बात करेंगे तो एक्सटर्नल इकोनॉमी कब होती है, जब बाहर की कंडीशंस की वजह से, इंडस्ट्री के एक्सपेंशन की वजह से जब आपको फ़ायदा मिलने लग जाता है तो वो आपके लिए हो जाता है एक्सटर्नल इकोनॉमिक्स। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से ये हमने सभी पॉइंट्स यहाँ पर कवर कर लिए हैं। एक्सटर्नल और इंटरनल इकोनॉमीज़ को यहाँ पर कवर कर लिया है, डिस इकोनॉमीज़ क्या है वो भी हमने कवर कर लिया है। तो इस वीडियो के साथ में हमारा थियरी ऑफ कॉस्ट चैप्टर भी यहाँ पर फिनिश होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका एक पूरा समरी बनाएंगे थियरी ऑफ कॉस्ट का, और उसके बाद में कुछ एक दो पार्ट्स के वीडियोस बनाएंगे जहाँ पर हम एम सी क्यू क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, तो वो भी देखिएगा। इसी के साथ में आपका सी ए फाउंडेशन लेवल पर थर्ड भी यहाँ पर कवर हो जाएगा। So guys, thank you for watching the video. I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। अगर आ रहे हैं तो प्लीज़ Ekeeda चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए। देखने के लिए धन्यवाद।